Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर फाइव है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था, बोंकी कहने लगता है कि अभी तक वो गांव वाली मुर्गी आई क्यों नहीं। तो उसके डैड उसे एक लगा करके कहते हैं, दोबारा अगर बोंगसुन को गांव वाली मुर्गी बुलाया तो मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, तू उसे आज से मिस बोंगसुन करके बुलाएगा। तो बोंकी कहता है क्या इन्होंने कुछ उल्टा सीधा खा लिया है जो ऐसी बातें कर रहे हैं। खैर वहीं आगे बोंगसुन को जुआन छोड़ने के लिए आया था। जब बोंगसुन अंदर जाने लगती है तब जुआन उसे पीछे से आवाज लगाता है। बोंगसुन को ऐसा लगता है कि जुआन उससे कुछ कहना चाहता है तो वो शर्माते हुए मुड़ती है, मगर जुआन का तो पेट खराब हो गया था और उसे वॉशरूम जाना था, इसीलिए वो बोंगसुन से कहता है कि मैं भी तुम्हारे साथ अंदर चलता हूँ। खैर अब आगे बोंगसुन पहले अंदर आती है, उसे देखते ही अंकल कहते हैं, मिस बोंगसुन आप आ गई। मिस्टर ली और बोंकी अंकल को हैरानी से देखते हैं। खैर तब अंकल कहते हैं, बोंगसुन तुम आ गई। बोंगसुन तो अपने साथ जुआन को भी ले आई थी और अब जुआन को देखते ही मिस्टर ली अलर्ट हो जाते हैं और उसका स्वागत करने लगते हैं। जुआन कहता है, डायरेक्टर आप यहाँ रहते हैं? और मिस्टर ली तो उससे बहुत तमीज़ से बात कर रहे थे, मगर तब बोंकी कहता है, तू यहाँ पे कैसे आया? वो अपने डैड से कहता है कि वही है जिस पागल की वजह से मैं गांव में फंसा था। तब मिस्टर ली उसे मार के कहते हैं कि तू इनसे कैसे बात कर रहा है। तब अंकल भी कहते हैं, भला तुम इस अनजान के लिए मेरे बेटे को क्यों मार रहे हो? तब जुआन कहता है, माफ़ कीजिएगा, मैंने आपको अपना इंट्रोडक्शन नहीं दिया, मेरा नाम जैंग जुआन है। अंकल कहते हैं, मगर ऐसी सड़ी हुई शक्ल क्यों बनाई हुई है? तब जुआन कहता है, वो मुझे वॉशरूम जाना है। ये सुनते ही मिस्टर ली तो दौड़े भागे जाते हैं, वॉशरूम का गेट खोलते हैं और उसे छोड़ के आते हैं। ये देख करके बोंकी हैरान था, मगर तभी वो देखता है कि उसके डैड वो बोंगसुन से मिस बोंगसुन करके बात कर रहे हैं और उसका सामान ले लिया है। साथ ही साथ उससे पूछ रहे हैं कि आपने डिनर किया या फिर मैं लगाऊं। बोंगसुन कहती है, नहीं नहीं मैं तो ठीक हूँ। बोंकी हैरान था। एक तरफ मिस्टर ली जो कि इस जुआन की चिंता कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ उसके डैड जो कि अचानक से बोंगसुन की चिंता करने लगे हैं। खैर आगे दिखाया जाता है बोंकी जानबूझ करके जुआन से कहता है कि चलो गो स्टॉप खेलते हैं, मगर जुआन कहता है ना तो मेरे पास टाइम है और ना ही मुझे ये खेलना आता है। मिस्टर ली बोंकी से कहते हैं, हाँ उन्हें जाने दो, मगर बोंकी कहता है मैं तो इनसे दोस्ती बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। और फिर वो जुआन को यहाँ पे रुकवा ही लेता है, लेकिन ये तो उसी के ऊपर उल्टा पड़ जाता है क्योंकि अब बोंगसुन जुआन की साइड हो गई थी और जिसे ये गेम बहुत ही अच्छे से आता था। खैर तभी बोंकी गुस्से में कहता है, ओए मुर्गा मुर्गी तुम्हारा कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा है। मगर इसके बाद तो उसे मिस्टर ली और उसके डैड दोनों की तरफ से एक थप्पड़ पड़ता है कि वो इनसे ऐसे कैसे बात कर सकता है। बोंकी भी सोचता है कि आज ये दोनों इन दोनों का साइड क्यों ले रहे हैं। बेचारा बोंकी वो जुआन को लूटने के पर्पज से बैठा था, मगर वो तो खुद ही लुट जाता है। तो वहीं दूसरी तरफ बोंगसुन वो इतनी देर रात भी इनके लिए कुछ खाने के लिए बना रही थी और तभी अंकल आ जाते हैं। वो उसे कहते हैं कि मैं तुम्हारी मदद कर देता हूँ।
बॉन्गसुन कहती है कि ये तो मैं कर लूँगी, मगर प्लीज़ आप मेरी मदद कीजिए ताकि मैं ब्लू हाउस में काम कर पाऊँ। मुझे ब्लू हाउस में ही काम करना है क्योंकि तभी ही मैं अपने फादर से मिल पाऊंगी। खैर अब अगले दिन अंकल बॉन्गसुन को ब्लू हाउस ले जाते हैं। यहाँ पे वो इनकी पड़ोसन मिस गो से बात करते हैं कि क्या बॉन्गसुन को किचन में काम मिल सकता है। तब मिस गो कहती हैं कि काम मिलना इतना आसान नहीं है। अंकल और इनका पहले से ही झगड़ा चल रहा था, इसीलिए अंकल इनसे कहते हैं कि अगर तुम नहीं दिला सकती तो मैं खुद न्यूट्रिशनलिस्ट जिन क्युंग से बात करूंगा। अब आगे दिखाया जाता है कि बॉन्गसुन जब वॉशरूम जाती है तो वो गलती से जिन क्युंग के लेंसेज को गिरा देती है। अब जिन क्युंग को तो इसके ऊपर गुस्सा आने लगता है क्योंकि उसे चश्मा जो लगाना पड़ा था। खैर आगे बॉन्गसुन देख कर के हैरान होती है कि जिन क्युंग ही उसका इंटरव्यू लेने वाली है। जिन क्युंग उससे कहती है कि तुम यहाँ पे? बॉन्गसुन हाँ कहती है। आगे बॉन्गसुन भी सोच रही थी कि मेरी किस्मत कितनी खराब है, मुझे मिली भी तो ये डबल बैटरी ही, मगर सिलेक्शन तो एक कुकिंग कंपटीशन से होने वाला था, इसीलिए बॉन्गसुन के पास चांस था। तो दूसरी तरफ प्रेसिडेंट की वाइफ यानी कि फर्स्ट लेडी ने मिस्टर ली से कहा था कि नाम बॉन्की को आज लंच पे बुला लीजिए क्योंकि उसने बहुत ही अच्छा काम किया है। तो वहीं अंकल ने भी बॉन्की को बुलाया था ताकि वो बॉन्गसुन के साथ जा करके उसे कुकिंग कंपटीशन के लिए जो कुछ भी चाहिए वो दिलवा दे। बॉन्की कहता है मेरा दिमाग खराब है क्या, मैं अपनी छुट्टी इस पागल के पीछे बर्बाद क्यों करूं, अगर इसे मार्केट जाना ही है तो आप ले जाओ। तब बॉन्की के डैड कहते हैं अगर मैं ले जाता तो तुझ जैसे नालायक बेटे से क्यों कहता। अंकल दो चार ताने उसे सुनाते हैं और बॉन्गसुन के साथ जाने का ऑर्डर देते हैं। तब बॉन्की कहता है आखिर इस लड़की ने ऐसा किया क्या है जो आप इसका इतना साइड ले रहे हैं, क्या ये सब कुछ उस जंगली जड़ी बूटी की वजह से है? मगर अंकल इसे कुछ भी नहीं बताते। अब बॉन्की बॉन्गसुन से कहता है ओए बॉन्गसुन जल्दी जल्दी मार्केट चलो, मुझे वापस भी आना है। तब बॉन्गसुन कहती है मार्केट नहीं, हमें माउंटेन पे जाना है। बॉन्की कहता है क्या? अब बॉन्गसुन वो तो उसे पहाड़ी पे ले आई थी ताकि वो यहाँ से खाने के इंग्रेडिएंट ढूंढ सके। बॉन्की कहता है आज के टाइम पे ऐसे जंगलों में जाकर के खाने के आइटम कौन ढूंढता है? तब बॉन्गसुन कहती है ये बिल्कुल नेचुरल होते हैं, इसीलिए तो खाने में बहुत बढ़िया होते हैं। तब बॉन्की उससे कहता है तो करती रहो जो कर रही हो क्योंकि मैं तो यहाँ से जा रहा हूँ। बॉन्गसुन कहती है तुमसे उम्मीद ही यही थी, जाओ, वैसे भी मैंने तुम्हें रोक के नहीं रखा है। बॉन्की उससे कहता है इतनी मेहनत तो कर रही हो, लेकिन मैं लिख के दे सकता हूँ कि तुम ये कंपटीशन कभी नहीं जीतोगी, और अगर जीत गई तो मैं अपना नाम यो बॉन्की रख लूंगा। दोनों अब अलग अलग रास्ते ही जाने लगते हैं। अब आगे बॉन्गसुन जब ये सब खाने के आइटम इकट्ठे कर रही थी तब कोई और भी था जो यहाँ पे ये खाने के आइटम इकट्ठे कर रहा था। ये ब्लू हाउस के किचन के हेड शेफ हैं। अब ये बॉन्गसुन को नेचर से सामान कलेक्ट करता हुआ देखते हैं, वो भी बिल्कुल अपनी तरह, तो वो ऑलरेडी ही बॉन्गसुन से काफी ज्यादा इम्प्रेस हो जाते हैं। बॉन्गसुन भी उनसे बिल्कुल नॉर्मल बात करती है क्योंकि उसे नहीं पता था कि ये हेड शेफ हैं। तो वहीं बॉन्की की इंसानियत भी जाग जाती है और वो वापस मुड़ता है बॉन्गसुन को लाने के लिए, मगर अब उसे बॉन्गसुन कहीं मिल नहीं रही थी। वो बॉन्गसुन को आवाजें लगाने लगता है, तभी बॉन्गसुन भी बॉन्की को आवाज लगाती है। एक्चुअली उसका एक जूता खो गया था और उसके पैर में थोड़ी सी लग भी गई थी।
बोंकी कहता है, तुमसे एक काम ढंग से नहीं होता है। बोंगसुन कहती है, अब जाओ मेरा जूता ढूंढ के लेके आओ। मगर तब बोंकी कहता है, मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है, मुझे डेट पे जाना है। इसलिए वो बोंगसुन से कहता है, अब जल्दी जल्दी बैठ जाओ। वो उसे खुद उठा के वहां से लेके जाने वाला था। पहले बोंगसुन मना करती है, मगर कोई रास्ता भी तो नहीं था। बेचारा बोंकी इसे जैसे तैसे नीचे लेकर के आ रहा था। खैर अब आगे शुरू होता है बोंगसुन का कंपटीशन और जब वहाँ पे हेड शेफ आते हैं तो वो बोंगसुन को वहाँ देख करके हैरान हुए थे और बोंगसुन भी उन्हें देख करके हैरान हुई थी। तो दूसरी तरफ बोंकी को दिखाया जाता है जो कि फर्स्ट लेडी के इनविटेशन पे ब्लू हाउस पहुंचा था आज लंच के लिए। तो वहीं जुवान भी अपनी वाइफ जीसू के साथ आज लंच के लिए ब्लू हाउस आया था, मगर आगे वो बोंकी को यहाँ पे देख लेता है और छुपने लगता है कि कहीं उसकी आइडेंटिटी के बारे में इसे ना पता चल जाए। इसके बाद वो अपनी वाइफ जीसू के साथ डाइनिंग रूम में चला जाता है। यहाँ आकर के जीसू को याद आने लगा था कि उसकी चेयर कौन सी है और जुवान की चेयर कौन सी है। खैर आगे जुवान एक स्टाफ मेंबर से कहता है कि प्लीज़ थोड़ी देर मेरी वाइफ का ध्यान रखना, और वो वहाँ से चला जाता है ताकि बोंकी के सामने वो ना आ पाए, क्योंकि बोंकी और मिस ओ यहाँ पे आ गए थे। मिस ओ जीसू को यहाँ पे देख करके हैरान हुई थी। खैर वो जीसू को अंदर भेजने लगी थी, मगर बोंकी खाने के लिए जुवान की ही चेयर पे बैठ गया था और ये चीज़ जीसू से बर्दाश्त नहीं होती है। वो वहाँ जाकर के खड़ी हो जाती है। बोंकी वहाँ से उठ जाता है। अब जीसू उस चेयर पे बैठ गई थी और उसे छोड़ ही नहीं रही थी। आगे बोंकी को पता चलता है कि जीसू को पिछले तीन साल से डिमेंशिया है, इसीलिए उसकी हालत ऐसी हो गई है। खैर आगे बोंकी जीसू को किचन में जाता हुआ देखता है जो कि गर्म सूप में अपना हाथ डालने वाली थी, मगर बोंकी राइट टाइम पे उसे जाकर के बचा लेता है, लेकिन इस वजह से उसके चोट लग गई थी। तो अब मिस ओ बोंकी से माफ़ी मांगती हैं और उन्होंने अपने बेटे के कपड़े भी बोंकी को पहनने के लिए दे दिए थे। बोंकी कहता है, ये तो मेरी ड्यूटी है। तो दूसरी तरफ कुकिंग कंपटीशन में बोंगसुन पहला राउंड तो क्लियर कर लेती है। अब बारी सेकंड राउंड की थी जो कि स्टार्ट हो जाता है। तो दूसरी तरफ बोंकी वो तो खुशी खुशी ब्लू हाउस से बाहर निकल रहा था, क्योंकि आज खुद फर्स्ट लेडी ने उसकी तारीफ की थी और उसने उनके बेटे के कपड़े भी पहने थे। आगे बोंकी को प्रेसिडेंट भी मिलते हैं और मिस्टर ली भी। मिस्टर ली उससे कहते हैं कि तूने ये कैसे कपड़े पहने हैं। तो बोंकी उनसे पूछता है कि आपको पता है प्रेसिडेंट की डॉटर इन लॉ को तीन साल से डिमेंशिया है। मगर मिस्टर ली उसे शांत करा के कहते हैं ऐसी फालतू की बातें करने की जरूरत नहीं है। तो वहीं दूसरी तरफ बोंगसुन का सेकंड कंपटीशन भी कंप्लीट हो चुका था और रिजल्ट हेड शेफ मिस्टर कांगसियो को देने थे और वो बोंगसुन को जिता देते हैं क्योंकि उन्हें बोंगसुन की टेक्निक बहुत पसंद आई थी। मगर इस डिसीजन से जिनक्यूंग बिल्कुल भी खुश नहीं हुई थी। खैर वो बोंगसुन से फॉर्मेलिटीज पूरी करवा रही थी। खैर इतने में बोंकी भी किसी काम से यहाँ पे ही पहुंच जाता है और जब वो यहाँ पे बोंगसुन को देखता है तो वो कहता है, ओ अच्छा तुम कंपटीशन के लिए आई हो, तो क्या हुआ, तुम पहले ही राउंड में बाहर हो गई ना। बोंगसुन कहती है, लो खुद ही देख लो। बोंकी देखता है कि इसका तो सिलेक्शन हो चुका है। बोंकी तो बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाता है। साथ ही वो याद करता है उसने बोंगसुन से कहा था कि मैं अपना नाम बदल लूंगा अगर तुम कंपटीशन जीत गई तो।
बोंकी तो पतली गली से यहाँ से निकलने लगता है, मगर बोंगसुन उससे कहती है, यो बोंकी जरा रुको तो सही, हिसाब तो बराबर कर लें। खैर इनकी ये नजदीकियां देख करके जिनकी उनको अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि वो बोंकी को पसंद जो करती है। तो वहीं बोंगसुन बोंकी का हाथ देखती है और उससे पूछती है कि ये चोट कैसे लगी, सुबह तक तो तुम ठीक थे। वो उसकी चिंता करने लगी थी, मगर बोंकी कहता है छोड़ो मैं ठीक हूँ। अब आगे ये लोग साथ में डिनर के लिए चले जाते हैं। बोंकी भी जिनके उनको बराबर लाइन देता है, मगर ये बोंगसुन वो तो सोजू का मजा ले रही थी और बोंकी कहता है आखिर कौन सी लड़की ऐसे खाना पीना खाती है। बोंगसुन कहती है क्यों, इसमें क्या दिक्कत है। यो बोंकी, इन दोनों का तो यहाँ पे भी झगड़ा स्टार्ट हो जाता है। तब जिनक्यूंग पूछती है कभी कभी ऐसे लगता है कि तुम लोग बहुत करीब हो और कभी कभी लगता है कि एक दूसरे के दुश्मन हो, आखिर तुम लोग एक दूसरे को जानते कैसे हो। बोंकी तो बहाने बनाने लगता है, मगर बोंगसुन वो बता देती है मैं तो इसके घर में ही रहती हूँ, इवन इसके रूम में ही रहती हूँ, मैं इसकी किराएदार जो हूँ। बोंकी बोंगसुन से कहता है कि तुम्हारा मुंह कभी बंद नहीं रह सकता। खैर तभी ये फोटोग्राफर बोंकी से कहता है इसका मतलब तुम लोग तो बहुत करीब हो गए जब एक ही छत के नीचे रहते हो, क्या तुम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हो? दोनों एक साथ बोलते हैं क्या बकवास कर रहे हो। बोंकी कहता है बोंकी कहता है इस एंटीक मुर्गी को पसंद करने से अच्छा है मैं कुआरा ना मर जाऊं। तब बोंगसुन भी कहती है कि इस ज्यादा बोलने वाली दुकान को मेरा बस चले तो मैं कहीं बंद कर दूं और उस दरवाजे को दोबारा खोलूं ही नहीं, मेरा भी टेस्ट है, भला मैं इसे पसंद क्यों करूंगी। मगर जिस तरीके से ये दोनों झगड़ रहे थे उस तरीके से तो इन्हें ये कपल ही लग रहे थे। तो अब आगे जब जिन क्योंग बोंकी के साथ अकेली थी तो वो उस पर लाइन मारने की फिर से कोशिश करती है। वो बोंकी से कहती है लगता है मैंने कुछ ज़्यादा ही ड्रिंक कर लिया है, क्या मेरा चेहरा लाल हो रहा है? बोंकी कहता है नहीं नहीं, बस तुम्हारी आंखें थोड़ी लाल हो गई हैं। यहाँ तो इसका ही पचका हो जाता है। खैर तभी ये चश्मिश फोटोग्राफर भी यहाँ पे आ जाता है। एक्चुअली ये जिनकी उनको पसंद करता है, इसीलिए ये बोंकी को पसंद नहीं करता है और इनके बीच में जाकर के बैठ जाता है। फिर बोंकी से कहता है कि बोंगसुन कहाँ पे है? बोंकी कहता है उसने कुछ ज़्यादा ही ड्रिंक कर ली है, इसीलिए वॉशरूम गई है। यहाँ पे बोंगसुन की तबीयत भी खराब हो गई थी। खैर काफ़ी देर हो गई थी और बोंगसुन वॉशरूम से आई नहीं थी। तब बोंकी कहता है अब मुझे ही जाना पड़ेगा इस मुर्गी को देखने के लिए। वो वॉशरूम के बाहर जाकर के चिल्लाने लगता है, ओए मुर्गी, ओए बोंगसुन, चलो बाहर निकलो। लेकिन जब अंदर से आवाज़ नहीं आ रही थी तब बोंकी कहता है फिर मत कहना कि मैं एक परवर्ट हूँ, मैं अंदर आ रहा हूँ तुम्हें देखने के लिए। अब वो अंदर जाता है तो देखता है कि बोंगसुन वहीं नीचे बैठी हुई है। वो बोंगसुन से कहता है क्या तुम ठीक हो? बोंगसुन रो रही थी। बोंकी कहता है क्या हुआ? बोंगसुन कहती है नाम बोंकी, मुझे आज रियलाइज़ हुआ मेरी दादी अब मेरे साथ नहीं है। मुझे उन्हें बताना था कि मैंने कंपटीशन जीत लिया है, अब मैं ब्लू हाउस में काम करूँगी, लेकिन मैं उन्हें नहीं बता सकती। बोंकी भी बोंगसुन के लिए बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गया था। वो बोंगसुन का दर्द समझ पा रहा था क्योंकि उसकी मॉम भी नहीं है। वो बोंगसुन से कहता है जो हमें छोड़ के चले गए हैं हमें उन्हें भूलना ही होगा, और अगर नहीं भूल पा रहे तो ऐसे दिखाना होगा कि हम उन्हें भूल गए हैं, नहीं तो हम खुद भी पागल हो जाएंगे और लोग भी हमें पागल ही समझेंगे। ये पहली बार था जब बोंकी ने बोंगसुन से समझदार बात की थी। बोंगसुन पूछती है क्या तुम अपनी मॉम की बात कर रहे हो? बोंकी भी इमोशनल हो गया था, मगर वो बोंगसुन से कहता है ये लो मेरा हैंकी और अपना मुंह पोंछो, कितना गंदा कर रखा है। बोंगसुन कहती है रहने दो, तुम्हारा हैंकी गंदा हो जाएगा।
मगर बोंकी खुद ही उसका मुंह पोंछने लगता है और फिर बोंगसुन से कहता है, ये हैंकी तुम्हें ही साफ करना है। मगर बोंगसुन वो तो बोंकी को देखने लगती है। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन तो यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलता बहुत जल्द।